Okay good afternoon all students. कल हमने जो एक न्यूमेरिकल लिया था जिसमें हमने मैक्सिमम Efficiency निकाली थी, आज इसमें हम ऑल डे Efficiency निकालने का पूरा प्लानिंग कर रहे हैं। जिसमें आपने देखा था कल हमने जो है दोनों जो पावर आयरन लॉस और जो आपका कॉपर लॉस है उसकी वैल्यू आपके पास आ गई थी 153.06 किलोवाट, और दोनों ही सेम होगी क्योंकि ये मैक्सिमम Efficiency का क्वेश्चन था। ठीक है, ये आपका क्वेश्चन है कल का, आधा पार्ट हम कल के वीडियो में कर चुके थे। आज अपन को कैलकुलेट करना है ऑल डे Efficiency। तो ऑल डे Efficiency को कैलकुलेट करने के लिए बहुत सिंपल है, कुछ ज़्यादा टफ नहीं है। इसके लिए हम एक चार्ट बनाएँगे, आपको ऐसा पेपर में एक चार्ट बनाना पड़ेगा। सबसे पहले चार्ट में ऊपर आप लिखेंगे number of hours, loading kilowatt, power factor, load K V A और फ्रैक्शनल लोड निकाल। एक्स की वैल्यू कैसे निकालोगे, जो भी load K V A upon rated K V A, ये भी मैं करके दिखाऊँगा आपको। और फिर ये डब्ल्यू इंटू एच क्या है, आयरन लॉस। और लास्ट में आप क्या निकालेंगे यहाँ पे, एक्स स्क्वायर पी सी, यानी कि ये कॉपर लॉस। अब जैसे शुरू करते हैं, जरा ध्यान दें कौन कौन से तीन लोड हैं पूरे दिन भर में। आपको पता होगा ऑटो ट्रांसफार्मर जो है 24 घंटे के अपन देख रहे हैं कि हमने 12 घंटे में हमने क्या किया, 12 घंटे यूज़ किए, 6 घंटे यूज़ किए, 6 घंटे यूज़ किए, बाकी समय यूज़ नहीं किया जाता। तो ये देखिए 12 6 6 मैंने एक जगह लिख लिया। दूसरा मैंने क्या किया, लोडिंग। लोडिंग देखिए ज़रा ध्यान से, टू किलो वाट, बारह वाट, बारह किलो वाट है ये, नॉट ये वाट, किलो वाट कर लीजिए, और एटीन किलो वाट। ये देखिए टू किलो वाट, बारह kilo watt, eighteen kilo watt मैंने अलग से ले लिया। फिर पावर फैक्टर लिया है मैंने zero point five, zero point eight and zero point nine. तो इन पावर फैक्टर को यहाँ लेंगे अपन zero point five, zero point eight, zero point nine. अब क्या करना है आपको, यहाँ से एक बात को समझिए पहले। अब हमें क्या करना है, अपने लोड की के वी ए को अगर निकालना है तो हम क्या करेंगे, जो किलो वाट है, है ना, इसको डिवाइड किससे कर देंगे, पावर फैक्टर से। ठीक है, तो ये देखिए यहाँ पे two divide by zero point five, twelve divide by zero point eight, eighteen divide by zero point nine. ये आप देख सकते हैं लोड के वी कितना आ गया, फोर, फिफ्टीन और ट्वेंटी। लोड के वी ए तीन आ गए। ठीक है, अब फ्रैक्शनल लोड अगर निकालना है, fractional load, fractional load is equal to K V A upon rated K V A. Rated K V A कितना दिया है अपन को, देखिए जरा, रेटेड के वी दिया है फिफ्टीन। तो हम क्या करेंगे, इस लोड के वी ए को एक एक करके हम फिफ्टीन से डिवाइड करेंगे, तो सब जगह से हमें एक्स की वैल्यू आ जाएगी। तो मैंने क्या किया, four upon fifteen, fifteen upon fifteen and twenty upon fifteen. तो यहाँ से अलग अलग जगह पे आपको एक्स की वैल्यू आ गई।
अब W इंटू एच दिख रहा है। डब्ल्यू इंटू एच का मतलब कितना है? यही कॉपर लॉस है और यही आयरन लॉस है, अपन ने कल निकाला था। तो इसमें क्या करना है, बस यहाँ पे आपको 24 से इसमें इंटू कर देना है। One five three point zero six into twenty four तो ये जो है आपका आयरन लॉस तैयार हो जाएगा। ध्यान रखिए कि ऑल डे Efficiency निकालते समय हमें आयरन लॉस निकालने में दिक्कत नहीं होती। इतनी जो यहाँ से यहाँ तक हमने जो मेहनत करी है यहाँ तक, ये किसके लिए करी है? ये एक्स निकालने के लिए करी है। और ये एक्स निकालने से हमें क्या फ़ायदा होगा? ताकि हम यहाँ से कॉपर लॉस निकाल सकें। तो आपको तीन केसेस निकलेंगे, एक, फिर यहाँ से दो और यहाँ से ये तीन। ये तीनों कंडीशन के कॉपर लॉस निकालने पड़ेंगे आप, एक, दो, तीन। कैसे निकालेंगे आप? बस कुछ नहीं, आपके पास अलग अलग एक्स की वैल्यू आ रही है, यहाँ एक्स की वैल्यू अलग है, यहाँ एक्स की वैल्यू अलग है, यहाँ एक्स की वैल्यू अलग है। तो तीनों एक्स की वैल्यू कंप्लीट कर लेंगे। जरा फॉर्मूले पे पहुँचते हैं। देखिए, इस चीज़ को ध्यान से सुनिए। जैसे मान लीजिए मैं बात करूँ यहाँ पे अगर, जैसे आप देख सकते हैं, सबसे पहले फॉर्मूला क्या लेंगे अपन, अगर ऑल डे Efficiency निकालनी है तो। ऑल डे Efficiency अगर मुझे निकालनी है तो फॉर्मूला क्या होगा? All day efficiency is equal to output in 24 hour, output in 24 hour plus iron loss into 24, PC into 24। ठीक है, अब होगा क्या, जैसे मान लीजिए यहाँ तो मैंने क्या किया, जो भी आपका पी आई है उसमें बस 24 का इंटू कर देना है। मगर यहाँ क्या करना है आपको, जो तीन केसेस हैं इसमें एक्स, एक्स और एक्स, तीनों ही कंडीशन में एक्स एक्स अलग है, तीनों ही कंडीशन में एक्स आपके अलग है, इसका एक अलग है, इसका अलग है, इसका अलग है। तो आपको क्या करना है, एक्स स्क्वायर इंटू जो भी आपके लॉसेस निकले थे, एक्स स्क्वायर लॉसेस निकले थे, एक्स स्क्वायर लॉसेस निकले थे, तो ये आपको तीनों यहाँ पे रख देने हैं। ठीक है, और इंटू क्या कर देना है, 24 कर देना है। आउटपुट में क्या करना है, जितने भी आउटपुट है आपके, मतलब जैसे मैं आउटपुट बात करूं, जैसे ये आउटपुट है टू किलोवाट, तो क्या लिखेंगे आउटपुट में, two into four plus two into twenty four, क्योंकि चौबीस घंटे के लिए। फिर twelve, twelve watt, twelve kilo watt में इंटू ट्वेंटी फोर प्लस और कौन सा लोड कनेक्टेड है, एटीन, तो एटीन इंटू ट्वेंटी फोर, ये हो गया आपका आउटपुट। यहाँ से आपको आउटपुट भी समझ में आ गया, यहाँ से आपका आयरन लॉस भी क्लियर हो गया, यहाँ से आपका कॉपर लॉस भी क्लियर हो गया। अगर फिर भी किसी को डाउट है तो मुझे आप बता सकते हो। देखिए फिर से एक यहाँ क्लियर कर देता हूँ। आयरन लॉस कितना आया था हमारा, आयरन लॉस आया था हमारा one fifty three point zero six, तो इसमें क्या इंटू कर देंगे, बस ट्वेंटी फोर। पी आउटपुट मतलब आउटपुट पावर में क्या करेंगे, एक तो फाइव लोड था तो इसमें ट्वेंटी फोर किया, प्लस फिर क्या था आपका ट्वेल्व, पहले कितना था? टू था, सॉरी not five, पहले टू था, टू। दूसरा लोड कौन सा है आपका? ट्वेल्व, तो ट्वेल्व इंटू ट्वेंटी फोर। फिर तीसरा लोड कौन सा है आपका? एटीन, यानी एटीन इंटू ट्वेंटी फोर। ये हो गया पावर आउटपुट। अब जो ध्यान देने वाली बात है वो है कॉपर लॉस निकालने के लिए, कि इसमें आपको X square copper loss, X square copper loss और एक्स स्क्वायर कॉपर लॉस करना है और इन तीनों को ऐड कर देना है। पी सी पी ये तो कॉपर लॉस तो सेम रहेंगे तीनों में, बस ये एक्स चेंज होगा तीनों कंडीशन के लिए। क्लियर हो रहा है? और ये सब की वैल्यू आप इस फॉर्मूले में रख दीजिएगा। एक फॉर्मूला और लिख लीजिए इसमें, यहाँ पे फॉर्मूला है output in twenty four hour, output in twenty four hour plus P I plus P C. तो ये आउटपुट कहाँ है? ये आएगा। ये आउट आउटपुट कहाँ है? ये आएगा। ये पी आई कहाँ है? ये आएगा। पी सी कहाँ है? ये आएगा। तो इसे आपको करिए, कोई भी क्वेश्चन करिए, नहीं बन रहा है आप मुझे गाइड करिए, मगर ये टेबल जरूर बना लीजिएगा बेटा। टेबल बनाएंगे तो आपको करने में आसानी होगी। Thank you.